हेलो दोस्तों स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे R O A R O exam के बारे में, साथ ही पीसीएस प्री जो एग्ज़ाम है वो सत्रह मार्च को होगा या फिर टलने वाला है, और एपीएस रिजल्ट कब तक आएगा, यूपी ट्रिपल एस जो अपडेट है उसके बारे में आपसे चर्चा होगी। दोस्तों यदि आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, पूरी वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ही अपना जो मन में सवाल हो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। बात कर लेते हैं R O A R O exam जो है कब तक कंडक्ट होगा। तो दोस्तों आप लोग को पूरा भरपूर समय मिल गया है तीन से चार महीने तक का, और मान कर चलिए कि ये एग्ज़ाम जो है जून के पहले होने वाला नहीं है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ ये है कि पीसीएस प्री एग्ज़ाम पहले कंडक्ट करवाया जाएगा, अब उसके बाद ही आर ओ आर ओ का जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि क्या पीसीएस प्री एग्ज़ाम जो है सत्रह मार्च को होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों जो अभी की अपडेट है मैं आपको दे देना चाहता हूँ कि 99% जो चांसेस हैं वो POSTPONE होने के ही चांसेस हैं, पूरे चांसेस हैं कि ये एग्ज़ाम उस डेट को नहीं होने वाला है। रीज़न क्या है कि सेंटर को लेकर जो है आयोग इशू बना हुआ है कि फिर से यदि ऐसी ही चीज़ें रहीं तो पेपर लीक की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं, तो इसमें थोड़ा आयोग जो है सुधार कर रहा है। तो हो सकता है पूरे चांसेस हैं आप लोग को ये बहुत जल्द ही अपडेट नोटिस के माध्यम से, ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से जानकारी मिल जाए। तो पीसीएस प्री एग्ज़ाम जो है सत्रह मार्च को नहीं होने वाला है। लेकिन फ़िलहाल दोस्तों आप लोग पढ़ाई करते रहिएगा, टारगेट आपका डेट वही रहे, बहुत ज़्यादा एक्सटेंडेड नहीं होने वाले हैं डेट, बहुत ज़्यादा इसमें फ़र्क नहीं आएगा, लेकिन जो अपडेट है कि सत्रह मार्च को अभी एग्ज़ाम जो है नहीं होगा। एपीएस रिजल्ट दोस्तों कि आने की जो चांसेस थे तो आर ओ आर ओ जब नोटिस कैंसिल का आया था उसी के आसपास में आने वाले थे, लेकिन उसी मैटर के वजह से जो है ये रिज़ल्ट नहीं आ पाया है। तो ये जो अपडेट थी UPSSSC से मैं आपने आ, हमने आपको ये अपडेट दे दिया है, तो आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो जी जान से तैयारी कर लीजिए। पीसीएस में भी आप लोग को भरपूर समय मिल गया है। आर ओ आर ओ के लिए आपका लेवल वही रहना चाहिए जो एग्ज़ाम में पूछा गया था, उससे थोड़ा सा टफ और लेवल बनाकर ही तैयारी कीजिएगा। UPSSSC JUNIOR ASSISTANT की TYPING कब तक होगी? तो दोस्तों अप्रैल माह में आप लोग का जो है TYPING होने वाला है, पूरी संभावना है कि अप्रैल माह में आप लोग की TYPING करवा ली जाएगी। तो आप लोग अपनी TYPING अभी से तैयारी कीजिए और डेली आपका प्रैक्टिस होना चाहिए। किस तरह से प्रैक्टिस होना चाहिए इससे रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए और क्या-क्या TYPING में चीज़ें ज़रूरी हैं, यदि आपको चाहिए इससे रिलेटेड टॉपिक पे वीडियो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। एएसओ वाले छात्रों के लिए अपडेट दे देना चाहता हूं कि एएसओ वाले छात्र जो हैं आज गोरखपुर में डायरेक्ट मुख्यमंत्री जी से जो दरबार लगता है वहां पे उन्होंने जाकर मुलाकात किया है।
और उन्होंने अपनी समस्या का निराकरण के लिए बताया है कि ये जो भी समस्याएं हैं, जो भी छात्र छात्राएं वहाँ पहुँचे थे, उन्होंने मुख्यमंत्री जी से अपना ज्ञापन सौंपा है और मुख्यमंत्री जी ने उन्हें आश्वस्त किया है कि उनके इस परिणाम पे जो एसओ का रिजल्ट है इस पे बहुत जल्द ही निराकरण करेंगे, बहुत जल्द ही उन लोग को इसकी अपडेट मिल जाएगी ऑफिशियली। तो इन लोग की बात सुन ली गई है, देखिए क्या होता है आगे। तो ये दोस्तों अपडेट थे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, तैयारी करते रहें। Take care, bye bye.